आज 14 जून के बाद 14 दिसंबर है, छः महीने हो चुके हैं sushant singh rajput को इस दुनिया से गए हुए और लगभग एक डेढ़ घंटे में वक्त हो जाएगा जो एग्जैक्ट छः महीने बीत जाएंगे। अब इस वक्त आज अभी इंडिया में नंबर एक पर ट्रेंड हो रहा है हैशटैग ओथ फॉर एसएसआर, शपथ sushant singh rajput के लिए। sushant singh rajput के फैंस कहते हैं हम लोग ये लड़ाई अपनी आखिरी सांस तक लड़ते रहेंगे। cbi को जवाब तो देना ही पड़ेगा कि क्या हुआ है, किस क्या हुआ, कै, कैसे हुआ, कौन कल्प्रिट है, क्या जांच हुई। हम एसआरियंस ये शपथ खाते हैं कि हम अपने दिलों में, अपनी ज़िंदगियों में sushant singh rajput को हमेशा जिंदा रखेंगे। जो बातें लिखी गई हैं मैं वो आपको पढ़कर सुना रही हूँ। Will stay united until get justice, हम एक साथ रहेंगे। Keep fighting for justice, justice के लिए, न्याय के लिए लड़ते रहेंगे, एक दूसरे के लिए रिस्पेक्ट बनाकर रखेंगे और हम एसआरियंस बॉलीवुड को बॉयकॉट करते रहेंगे। uh, ये एक शपथ जो है ये एसआरियंस ले रहे हैं आज sushant singh rajput की मौत को छः महीने होने के बाद। प्यार की कोई सीमाएं नहीं होती, जब आप किसी से प्यार करते हैं तो वो सीमा में बंद नहीं होता, वक्त नहीं होता और उसमें कोई एक्सटेंशन की ज़रूरत नहीं होती। और यही बहुत खूबसूरत बात जेंसी ने कही है, जेंसी शाजी ने कही है कि प्यार, love has no bounds, when you live, live someone, love someone out, go to any extent for them and we would do the same for you. It's S R, S R love for S S R is that pure unmatched fan base, kudos for to us SRians. तो एसएसआरियंस के इस ओथ पर वाकई सैल्यूट करने को जी चाहता है। जब बार बार निराशा हाथ लगती है, कुछ भी सामने नहीं आता, मगर दिल में आशा और विश्वास के दीपक जलाए हुए उन्होंने। मैं थोड़ी निराश हो गई थी, कोई ऑफिशियल कोई खबर नहीं आ रही, सिर्फ नकली खबरें बनाई जा रही थी। मगर आप लोगों ने मुझे इतने सारे डीएम्स भेजे, मैसेज भेजे, तो मैंने कहा मैं इस पर वीडियो बनाती हूँ। चूंकि आज चौदह जून था, कल रात से मुझे नींद नहीं आई, रात भर मैं सोचती रही कि जब ये इंसिडेंट हुआ अगस्त सितंबर में, मुझे लगा था कि by two months from now, यानी छः महीने जब बीतेंगे तब तक कुछ ना कुछ निष्कर्ष आने की सीमा तक पहुंच जाएगा, मगर अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हो पाया है। और अब cbi से जवाब का इंतजार करते करते एसएसआरियंस ने ये शपथ ग्रहण की है कि वो जो है अपने दिलों में sushant singh rajput को अपनी ज़िंदगियों में हमेशा हमेशा के लिए जिंदा रखेंगे और ये याद दिलाते रहेंगे कि न्याय की दरकार है। आप क्या कहते हैं इस पर ज़रूर बताएं, बने रहें हमारे साथ लगातार।